हमने कहा लड़कियन के भविष्य बनाने के लिए यह काम कर हिम्मत रखिए हिम्मत ना हारिए तो सारा काम हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
हिम्मत हारेंगे तो कोई भी काम नहीं होगा।
हेलो नमस्ते स्वागत है आप सबका Anya green energy YouTube channel में और मैं हूं आपका दोस्त अमन मौर्य। तो मेरे पीछे आप बोर्ड देख पा रहे हैं Anya Green Energy का। तो ये प्लांट लगा है बेसिकली हमारे बहराइच ज़िले में। मैं आपको दिखाऊंगा तो इधर आप पूरा एड्रेस देख सकते हैं। एड्रेस मैं आपको दिखाऊं तो ये है मौर्य सोलर आटा चक्की, ग्राम नया जलहनपुरवा कुशवाहा नगर, इंतहा बहराइच। तो दोस्तों इस प्लांट की जानकारी आपके साथ शेयर करते हैं और आपके जो भी सवाल होते हैं उन सवालों के जवाब ढूंढेंगे, कस्टमर रिव्यू आपको दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को आखिरी तक देखिएगा, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो ये देखें दोस्तों, आपको पूरी सीरीज़ दिख रही होंगी। तो 16 पैनल नीचे वाली सीरीज में है और 16 उस सीरीज में है। 540 वाट का हाफ कट मोनोपर का पैनल है और ये आप देखें पूरी सीरीज इन्होंने अपने खेत में लगा रखा है। खेत को दिखाएं ज़रा इधर, तो ये पूरा सीरीज जितना भी पैनल लगा हुआ इनके खेत में लगा हुआ है, काफ़ी शानदार और काफ़ी बेहतरीन दिख रहा है। उसके साथ मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, इधर आप देखें तो लाइटिंग अरेस्टर लगा है। तो यानी लाइटिंग अरेस्टर का काम यही होता है, कभी आकाशीय बिजली अगर आपके पैनल पे आए तो उसको अरेस्ट करके ज़मीन में ग्राउंड कर देगा, जिसके लिए अर्थिंग करी गई। और एक ही नहीं, दो, दो, दो यहाँ पर लाइटिंग अरेस्टर लगाएंगे, वहाँ पे आप देख रहे होंगे। तो दोस्तों आपको इसका स्ट्रक्चर दिखा दे रहे हैं, जीआई का स्ट्रक्चर है और उन्होंने अपने खेत पे माउंट कराया हुआ है। तो यहाँ पर आप देखें तो जीआई स्ट्रक्चर के साथ इसको अच्छे से माउंट किया गया है और एम सी फोर कनेक्टर से इसकी पूरी वायरिंग करी गई है। और इसके साथ ही मैं आपको दिखाऊं तो इनके खेत पे जो लगा हुआ है, तो यहाँ पर ये इतना कितना स्क्वायर फीट होगा भैया जगह, ये
ये अंदर का जो पिलर खड़ा हुआ है बावन फुट में।
बावन फीट में इनका जो है बत्तीस पैनल पूरा लग चुका है। और ये आप देखें, ये है आन्या ग्रीन का हाफ कट मोनोपर पैनल 540 वाट का। चक्की पे इसका बहुत ही डिमांड है इस पैनल का। और इनका जो स्ट्रक्चर है वो शायद इधर दो फीट होगा नीचे और ये है पाँच फीट। तो ये इस प्रकार से जीआई स्ट्रक्चर पे सेट किया गया। भैया स्ट्रक्चर कैसा लगा कुछ?
अच्छा लगा।
अच्छा है ना, बढ़िया है, कोई दिक्कत?
जी। कोई दिक्कत
आंधी तूफान आया अभी तक सही चल रहा है कि नहीं?
सही चल रहा है।
मतलब पैनल आपका कोई डिसबैलेंस तो नहीं हुआ?
नहीं।
स्ट्रक्चर से खुश हैं?
जी।
चलिए आपका प्लांट देखते हैं अंदर क्या क्या काम चल रहा है। तो आइए आपको कारखाना दिखाते हैं। तो इनका पहले बाहर का कुछ सेटअप आप देख सकते हो इस तरीके से, और थोड़ा अंदर जाएंगे तो ये है इनका घर। और घर के आगे इन्होंने अपना पूरा चक्की का बिजनेस का सेटअप है, उसके साथ में आप पीछे को घर बना रखा है। तो ये कुछ इस तरीके से इन्होंने इसे सेट किया हुआ है। और ये है चक्की, 18 इंच की चक्की है अभी जिसमें गेहूं डला हुआ है और अभी इसको चला के भी दिखाते हैं आपको। इसके साथ में इनका पुली सिस्टम देख सकते हैं। और मैं आपको दिखा देता हूँ इधर से वीएफडी, जो कि सबसे लास्ट में यहाँ पे लगाई है इन्होंने। ये देखिए डबल डोर वीएफडी है।
और बीएफडी की सिक्योरनेस के लिए डबल डोर बीएफडी बहुत ही ज़रूरी है। और यहाँ पर मीटर में आपको मैं दिखा दूँ तो डीसी वोल्टेज 710 ऐसे कुछ के ये पूरा प्लांट आपको यहाँ पर बताता रहता है कितना मीटर चल रहा है। और इसको ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हैं। और ये है अंदर आपको वीएफडी दिखेगी इसकी वायरिंग, और ये वायरिंग चली गई है डायरेक्ट पैनल में। तो दोस्तों अभी हम बैठे हुए हैं चाची के साथ और इन्हीं के नाम पे प्लांट है और यही है इस प्लांट की मालिक। क्या नाम है आपका?
चंद्रावती मौर्य।
जी, आपने प्लांट लगवाया है। आप ये बताइए कि सबसे पहले जब चक्की स्टार्ट हुआ था कितने समय से आप चला रही हैं चक्की का?
सन पंचानवे से।
पंचानवे से चला रही हैं और आपको मैंने देखा कि आपके जो है आप ही पूरा काम देख रही हैं, तो पूरा मेहनत आप कर रही हैं।
बिल्कुल। आप हम कर रहे हैं, मेरे बच्चे भी कर रहे हैं।
आपका जी, आपका अनुभव क्या है?
हम्म। अच्छा है।
जी, तीस साल से आप काम कर रहे हैं इस फील्ड में और गांव का ये छोटा घर के लिए बिजनेस है।
जी। हम्म।
तीस सालों में आपने क्या-क्या दौर देखे हैं?
बहुत कुछ दौड़ दी, बहुत दिक्कत आई है और बहुत खुशियाँ भी आई है और क्या करें।
हम्म, हम्म, जी, हमने देखा कि दुर्गेश जी के पिताजी नहीं हैं, उस वक्त आप कैसे अपना काम चला रहे थे, कैसे?
हाँ। जी। बिल्कुल मैं चला रहा था, बच्चे मेरे छोटे छोटे थे यार, दस साल के थे यह बच्चा हमारा।
हम्म, तब से आप जी,
हाँ, दो बेटे हैं, एक लड़की है। किसी तरह से पाले हैं, पोसे हैं, तब इतना बड़े किए हैं, पढ़ाए लिखाए हैं। अभी दो दिसंबर में मेरी सत्तर हज़ार के भैंस मर गई।
हम्म,
तो क्या करें, ऐसे दुख सुख लगा रहता है।
बहुत समस्या है। तो ये अभी आप इंजन से काम कर रहे थे, तो उसमें कितना डीजल लगता था?
हम्म। चौदह पंद्रह लीटर रोज के।
डेली पंद्रह लीटर का डीजल, यानी कि पंद्रह सौ रुपये डेली।
हम्म। हाँ बिल्कुल।
अब पंद्रह सौ का डेली खर्चा आता था तो उसमें बचाता कितना था आप, कितना बच रहा था?
कुछ चीज़ सही तो कुछ नहीं बच रहा था, सौ रुपया लीटर डीजल हो गया तो कुछ नहीं बच रहा था, खाली खर्चा कोनो किसी तरह से चल रहा था बस।
हम्म। कैसे करके आप काम चला रहे थे अपना।
काम चला रहा
आ, ये बंद करने के लिए सोचा था आपने कि डीजल इतना महंगा हो गया बंद कर देंगे?
हैं? हाँ तो बिल्कुल सोचे थे तब तो मोबाइल से देख कर तब ये संपर्क किए थे।
ये सब
अच्छा।
हाँ।
अचानक में हुआ है सब।
आन्या ग्रीन के बारे में इन्होंने मोबाइल पे देखा। यूट्यूब पे आपने देखा तो क्या लगा आपको, सही है कि गलत?
अच्छा लगा अच्छा लगा।
हम्म? अभी आप चला रही हैं, आपको आ, कितना मतलब बचत हो रहा है कि नहीं पहले से?
बचत हो रहा है।
देखिए बचत होगा फिर ये आप ख़त्म, इसका जो भी फाइनेंस है ख़त्म हो जाएगा तो फिर आगे चल के, हाँ अभी आगे चल के आपको फ़ायदा होगा, लेकिन आपका कारखाना नहीं बंद होगा, चलता रहेगा।
तब आगे मालूम हमका देगा। नहीं कारखाना तो नहीं बंद होगा।
जी। अच्छा ये आप सोचिए कि दुर्गेश जब छोटे रहे होंगे आप कैसे मतलब उस समय में आप कैसे काम करती थी अकेले?
हम खुद कर रहे थे क्या करें अब।
आप खुद ही चक्की चलाती?
हाँ खुद चक्की में बच्चन के लेके बच्चे की स्कूल भेज देते थे। इसके बाद भैंस खिला रहे थे चक्की भी देख रहे थे फिर सुबह शाम में भी काम करते थे।
हम्म। खेती बाड़ी का उसके बाद खाना पीना बनाना।
हाँ खेती हाँ खाना पानी।
कितने दिन हुआ लगा आपका प्लांट?
सात तारीख से चालू हुई है।
एक महीना कह सकते हैं, एक महीना हो गया।
हम्म।
अभी तक आपका क्या एक्सपीरियंस, मतलब क्या अनुभव रहा है? सही है सब कुछ बढ़िया?
सब कुछ सही है बस खाली बादल आ रहा है तब दिक्कत है।
अच्छा, थोड़ा बादल होगा तो थोड़ा कम सही चलेगा।
हम्म हम्म।
और सत्रह किलो वाट का ये प्लांट है और दस एचपी की मोटर चल रही है। और दिन में कितना पिसाई होता है?
दिन में आठ बजे से आप जान लीजिए पाँच बज गया।
आठ बजे से पाँच बजे तक चलता है।
चलता है।
तो अच्छा, पहले क्या होता था कि आप इंजन से चलाती थी तो आ, कभी हरदम काम करना पड़ता था जब कस्टमर आया तब,
हाँ। कस्टमर आते थे हमारा आठ नौ बजे रात तक चक्की चलता था।
तो खाना कैसे बनाती थी आप?
अब इसी में खाना बनता था इसी में घर में सारा काम है करते थे। भैंस भी खिला रहे थे।
उस समय मतलब शेड्यूल बहुत, भैंस को चारा देना, मतलब एक गांव में जो भी चीज़ें होती हैं, और कभी कभी खेत में भी कुछ काम आ जाए तो।
हाँ। हम्म। सारा काम करना पड़ता है। हाँ खेत में गेहूँ धान इधर साग सब्ज़ी सब लगा है सब काम होता है इसमें।
हम्म। अच्छा, अब अब तो दिन में ही काम करेंगी बढ़िया, आराम से खाना बनाएंगी, रात में सब खाए पिया जाएगा, जानवर को भी।
हम्म। <laughs> हाँ अब तो हो रहा है अब आराम से काम हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ। अभी अच्छा, आटा क्वालिटी कैसे, इंजन से और की सोलर से?
सोलर से अच्छा है।
आप वहाँ देखिए क्योंकि बहुत लोग आपको देखने वाले हैं और बहुत लोग लगवाने वाले हैं, क्या कहेंगे,
हम्म। अच्छा कहेंगे।
लगवाएं कि ना लगवाएं?
लगवाएँगे क्यों नहीं।
अंकल एक घंटे में निकल जाता।
हाँ एक डेढ़ कुंटल एक
तो आपका काम लगभग कितना हो जाता, टोटल कितना काम है?
सब दो हज़ार पंद्रह सौ के हो जाता अभी से।
दो हज़ार पंद्रह सौ का काम होता है और कम से कम दस कुंटल,
हाँ। हाँ।
दस कुंटल आठ कुंटल दस आठ के बीच में।
आठ कुंटल, आठ दस कुंटल की पिसाई होती है डेली। प्लांट जो लगा है तो कुछ लोग तो कुछ अलग अलग बातें कह रहे थे, क्या लोग क्या कहते हैं?
बहुत कुछ कहते हैं। कोई कहता है ज़्यादा रेस है तो आटा खसराएगा तो हम कहते हैं आटा की ज़िम्मेदारी हमारा है हम वापस कर लेंगे आटा और क्या कहेंगे।
हाँ हाँ हाँ, मतलब भाई कस्टमर को दिक्कत नहीं होगी, वो आप ही जिम्मेदारी।
हम्म। हाँ कोई दिक्कत नहीं होगा पूरा हम ज़िम्मेदारी लेंगे।
हम्म। अच्छा, आप कस्टमर क्या कहता है, आटा सही है कि नहीं?
नहीं आटा सही है कोई दिक्कत नहीं है।
कोई दिक्कत तो नहीं आ रही? अब आप काम कर रहे हैं, पहले इंजन से था तो शोरगुल बहुत होता था, अब क्या है?
हम्म। अब अच्छा है।
बिजली आप क्यों नहीं लगवाए? बिजली तो लगवाना चाहिए।
नहीं बिजली हम नहीं लगवाए इसलिए कि हमका है हमको धोखा हो जाएगा बिजली से।
कैसे? क्या सोचा आपके मन में क्या था?
भाई अर्थिंग
यहाँ पे इटहा में लगा हुआ है।
हम्म।
अर्थिंग ले लिए था कांटा बाट पर उतर गया था वो बिल्कुल लड़का मर गया तुरंत।
अच्छा।
इसलिए हमने कहा कि बिजली नहीं हम लगवाएँगे।
बिजली में खतरा रहता है।
हाँ बिजली में खतरा रहता है।
अब पैनल में यहाँ पे करंट वरंट का कोई चक्कर जी।
कोई कोई दिक्कत नहीं है। इसलिए बहुत सोच समझ के हमने कहा लड़कियन के भविष्य बनाने के लिए यह काम कर दें।
हम्म। हम्म। सही। आपका बिज़नेस है, इनके पिताजी का बिज़नेस है और उनका यही काम था तो आप उसे बंद नहीं कर सकते।
बाहर जाने से भी अच्छा है। हम्म। हाँ हाँ बंद नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल सही बात। आपका प्लांट सब कुछ सारी चीज़ें सही चल रही हैं। आपके जी, जीवन में क्या बदलाव आए हैं? जो पिछ, पिछले इंजन से चला रहे थे आज इस महीने में आपने क्या क्या मतलब बदलाव देखे अपने जीवन में?
बदलाव बहुत आ गया परिवर्तन आ गया। अब पैसा मान चलो मेरे सब हाथ में रहता है आए लेकिन अभी then लेन है तो इसलिए मालूम नहीं देता है।
हाँ हम्म। अरे वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा।
हाँ ये तो ख़त्म हो जाएगा दो तीन साल लग जाएगा कर्जा पाटने में।
हाँ चलिए कोई नहीं समय धीरे धीरे बदल जाएगा।
हम्म। समय बदलेगा।
ये परिवर्तन मैं पूछ रहा था कि आपका समय में कितना बच रहा है समय?
समय तो बच रहा है।
हम्म।
अब इधर तीन घंटा बच जाता है और सुबह तीन घंटा बच जाता है।
हम्म। हम्म।
हाँ।
मतलब आप आठ बजे चलेगा इससे पहले आप अपना पूरा भैंस वाला काम कर लेंगी और उसके बाद खेती बाड़ी देख लेंगी।
हम्म। हाँ खेती बाड़ी सब सब देख लेंगे।
आपके ऊपर बहुत ज़िम्मेदारी है और आपने आपका मतलब एक परिवार का आप मुखिया हैं तो आप ये काम कर रहे हैं आपने बहुत बड़ा फैसला भी लिया है Solar Panel से चला के।
ज़िम्मेदारी बहुत भारी है।
बहुत लोगों के यहाँ हैं जो महिलाएँ मना करती हैं उन, उनके उनके आदमी को कि आप पैनल ना लगवाओ पैसा बहुत लगता है। क्या उनको कुछ कहिए आप क्या कहेंगे?
नहीं मना क्यों करेंगे? हिम्मत रखिए हिम्मत ना हारिए तो सारा काम हो जाएगा।
हम्म।
हिम्मत हारेंगे तो कोई भी काम नहीं होगा।
कोई भी काम करने के लिए पहले मेहनत हिम्मत करनी पड़ेगी।
अरे हाँ हिम्मत रखना चाहिए।
हम्म। देखिए अकेली महिला हैं इन्होंने बहुत संघर्ष किया है अपने जीवन में और आप लोग इतना सोच रहे हैं कि कैसे करें। हम तो लोग फ़ायदे के लिए है ना बता रहे हैं।
हम्म बिल्कुल।
पैनल आपको लग गया आपका सही काम चल रहा है इसीलिए हम बता रहे हैं।
बिल्कुल सही काम चल रहा है।
और हम तो यही सच्चाई दिखाते हैं एक एक आदमी की सच्चाई दिखाते हैं कि उसके जीवन में क्या परिवर्तन आया। अभी इनका समय भी बच रहा है आठ दस घंटा काम करते हैं उसके बाद अपने घर का काम देख लेती हैं।
बिल्कुल। हाँ सारा काम करते हैं घर।
गाँव के लोग क्या सोचते हैं?
गाँव के लोग बहुत अच्छा कहते हैं बहुत खुश हैं।
क्या कहते हैं हम्म, अच्छा आपने जो है यू
पिसाई कम कर दिया ना डेढ़ रुपये में पिसाई है।
मतलब गाँव वालों का भी फ़ायदा हो गया इसमें।
बहुत फ़ायदा हो गया डेढ़ रुपये आठ रुपये में तेल पेरते थे तो आठ रुपये में कर दिए हैं तो गाँव लोगों को बहुत अच्छा है खुशी है।
हम्म हम्म। अच्छा गाँव के महिलाएँ जैसे बहुत ज़्यादा वो होता है ना कि आपने इतना बड़ा खर्चा लगा के पहले कुछ क्या कहते हैं? थोड़ा सा बताइए।
इसलिए क्या बताया?
थोड़ा सा बताइए किसी का नाम नहीं लेना है।
कुछ नहीं। नहीं नाम नहीं लेना है किसी को तो तो दस लोग रहते हैं किसी को अच्छा लगता है किसी को बुरा लगता है।
हम्म।
हम्म?
अच्छा चलिए मतलब वो कुछ
हम्म, किसी ने कह रहा है कि तुम किस्त नहीं भर पाओगे तो हमको ऊपर वाला जानेगा हमको मेहनत मजदूरी हम करेंगे।
हाँ।
आए देने वाले वह बैठे हैं।
हाँ।
हिम्मत नहीं हारेंगे तो पूर हो जाएगा बस।
हाँ। अब दोस्तों आपको क्या ही बताएँ, पूरा चीज़ें आपको हमने बता दी है। ये है ये है सच्चाई पूरी जो भी हमने इस प्लांट आपको दिखाया और ये हैं आप हमारे सामने ऑनर बैठी हुई हैं, इन्होंने सब कुछ एकदम खुल के बताया है। अब फैसला आपके हाथ में है कि आपको क्या करना है, अपने आटा चक्की को सोलर आटा चक्की में बदलना है कि नहीं बदलना, ये तो आप ही लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए, और अगर आपको सोलर आटा चक्की से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो यहाँ पर नंबर आ रहा होगा, उस पर फ़ोन करिए, जानकारी लीजिए और संपर्क करके आप अपने सोलर आटा चक्की को लगवा सकते हैं नॉर्मल आटा चक्की से। तो चलिए मिलते हैं किसी अगले प्लांट पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।